KPIT Tech का स्टॉक आज ऑलमोस्ट दो परसेंट गिरा है और उसके पीछे के रीजंस क्या है ये समझेंगे। मतलब ऐसा कोई बहुत बड़ा फॉल नहीं है ये, बट फिर भी ऐसा लगा कि I think this is the time again कि ये इशू हमने डिस्कस करना चाहिए। I think एक दो एक दो महीने पहले भी KPIT Tech पे एक रिपोर्ट आई थी जिसमें KPIT Tech का जो टारगेट प्राइस था 600-700 के बीच में बताया गया था, यानी कि डाउन साइड ऑफ ऑलमोस्ट 25-30% की बोली गई थी। आज और एक रिपोर्ट आई है और ये रिपोर्ट जेपी मॉर्गन की है, तो उन्होंने KPIT Tech इस कंपनी के स्टॉक की जो प्राइस सामने रखी है, टारगेट प्राइस, वो 540 रुपीस रखी है। ऑब्वियसली अगर कोई स्टॉक 1084 रुपीस पे ट्रेड कर रहा था तो वहां से उसका टारगेट प्राइस 540 रुपीस दिया जाता है, मतलब 50% का डाउनसाइड बताया जा रहा है इन दिस पर्टिकुलर रिपोर्ट। वैसे कुछ रीजंस भी उसमें बताए गए हैं। एक तो मतलब आ, कुछ कुछ लोगों को KPIT Tech के वैल्यूएशंस प्रीमियम वैल्यूएशंस लग रहे हैं, कुछ कुछ लोगों को KPIT Tech के वैल्यूएशंस ओवर वैल्यूएशंस लग रहे हैं। सो अब यहां पे ओवर वैल्यूएशन की केस उनको लगती है। सो एक एग्जांपल उन्होंने दिया है कि कैसे होंडा मोटर्स ने एक कॉन्ट्रैक्ट दिया था KPIT Tech के साथ, एक उनका प्रोजेक्ट दिया था और बाय 2030 ऑलमोस्ट 2000 एम्प्लॉइज उस पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के लिए एम्प्लॉय एम्प्लॉय एम्प्लॉयमेंट होगी, एम्प्लॉय एम्प्लॉय करेगा KPIT, KPIT Tech. अब और एक कंपनी को, मतलब उसी होंडा ग्रुप ने एक और एक कंपनी को उसी तरीके का एक प्रोजेक्ट दिया है और बोला है कि बाय 2030 अराउंड 1000 एम्प्लॉइज will be मतलब वहां पे इंप्लीमेंट किए जाएंगे और टोटल एक्टिव होंगे। अब ये पर्टिकुलर एक जो न्यूज है uh, तो इसको थोड़ा सा ज्यादा एक्स्ट्रापोलेट किया गया है और बोला गया है कि now the auto companies are finding more and more vendors. So पहली बात तो मुझे ऐसी लगती है कि it is not a new thing कि नए वेंडर्स जो ऑटोमोबाइल कंपनीज हो या फिर कोई भी सेक्टर की कंपनीज जो सॉफ्टवेयर कंपनीज के साथ काम करते हैं, सो इट्स नॉट दैट कि they just only depend on one vendor. So definitely they keep on diversifying. But as an industry अगर हम बात करते हैं तो उसकी उसकी तरफ अगर हम देखते हैं यहाँ पे तो बाय 2025 ऑलमोस्ट 166 बिलियन डॉलर की ये इंडस्ट्री हो सकती है, ऐसा एक रिपोर्ट में कहा गया है। 166 बिलियन डॉलर्स। अगर मैं पूरे साल का रेवेन्यू बताऊं आपको KPIT Tech का, जो ऐसी कोई भी, ऐसी एक भी मेरे हिसाब से कोई ऑटोमोबाइल कंपनी नहीं होगी कि जिसके साथ KPIT Tech काम नहीं कर रहा है। तो ये चीज देखना जरूरी है। हार्डली 3365 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू रहा है इस कंपनी का फॉर एफ वाई ट्वेंटी थ्री और 387 करोड़ रुपीस का नेट प्रॉफिट है। सो 1300 करोड़ रुपीस का रेवेन्यू, अगर ये नंबर हम बिलियन डॉलर्स में कन्वर्ट करते हैं तो वो नंबर क्या होगा? Not even 500 million dollar, hardly 400 million dollar का रेवेन्यू है इस पर्टिकुलर कंपनी का। सो आप समझ रहे हो कि यहाँ पे पोटेंशियल कितना ज्यादा है। जो फीचर्ड व्हीकल्स, मतलब जैसे फीचर फोन होते थे उसको वो स्मार्टफोन्स बन गए, क्या हुआ अल्टीमेटली सॉफ्टवेयर इंप्लीमेंट हुए। तो उसी तरीके से featured vehicles are going to be become smart vehicles, जिसमें एक बहुत बड़ा रोल KPIT Tech प्ले करने वाला है। ये मार्केट ही इतना ज्यादा बड़ा है कि उसके कंपैरिजन में, आ, ये जो अभी के मार्केट कैपिटलाइजेशन से या फिर जो भी रिवेन्यूज इन कंपनीज को मिल रहे हैं, ये नंबर्स बहुत छोटे हैं। I am not doubting that कि other companies will not come into this और they are not present in this, जैसे कि टीसीएस, इंफोसिस, एचसीएल टेक, बड़ी बड़ी कंपनीज की अगर हम बात करते हैं, तो it's not that we are not doubting that कि they will not come, but एक specialised player will always remain a specialised player और उनका फोकस भी क्लियरली उसी पे है, तो उस एंगल से इनको देखना होगा। ऑब्वियसली, uh, 65-70 के प्राइस टू अर्निंग्स रेशियो पे अगर कोई कंपनी ट्रेड करती है तो अर्निंग्स की disappointment can, uh, create a big problem for from valuation point of view. So that is a risk, uh, if you are a KPIT Tech shareholder, तो आप कैरी कर रहे हो। सो आपको थोड़ा सा long term point of view से अगर आप देखोगे तो इफ यू फील दैट कि अर्निंग्स की जो ग्रोथ है वो काफी अच्छी डबल डिजिट में, हायर डबल डिजिट में अगर रहेगी, so in that particular case these premium valuations जो बहुत सारे लोगों को ओवर वैल्यूएशंस भी लग रहे हैं वो जस्टिफाई हो सकते हैं। But when they will start disappointing और even they will disappoint for one और two quarters also, sharp corrections are also possible, and that's why risk associated with this kind of investments are always, मतलब aggressive risk profiler के investment investors ने ही इसमें ज्यादा ध्यान देना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। So if you want to know whether what kind of stocks are there in our model portfolios, जो aggressiveness, conservative, moderate, अलग-अलग model portfolios are available. If you want to subscribe to our model portfolios, investyadnya dot in को visit कीजिए and हमारे model portfolios को subscribe कीजिए। Monsoon is in full swing, monsoon ये promo code use कीजिए and get 55% discounts on our model portfolios. If you need any help in portfolio management, investment advisory or investment execution, you can contact our relationship cell. The contact details are available on our website investyadnya dot in. One-on-one sessions are also available. तो ऐसे ही वीडियोस के लिए चैनल पे बने रहिए। वीडियो को लाइक करना, शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं। जय हिंद।